मालदीव के प्रेसिडेंट मोहम्मद मोइजू छोड़ सकते हैं देश। जी हाँ दोस्तों, मालदीव के राष्ट्रपति की कुछ ऐसी तस्वीरें भी सामने आई हैं जो मालदीव के लिए खतरनाक साबित हो सकती हैं। तस्वीरों में कारों का काफिला है और उसके भीतर कुछ बैग हैं। ऐसा कहा जा रहा है कि इन्हीं बैगों के भीतर उन्होंने पैसे रखे हुए थे, जिनको लेकर देश छोड़कर भागने का अंदेशा जताया जा रहा है। इन तस्वीरों में दिख रही गाड़ियां मोहम्मद मोइजू की ही हैं और इन तस्वीरों में माले की पार्किंग में खड़ी कुछ गाड़ियां और डॉलर से भरे बैग दिखाई दिए। दावा किया गया है कि मोहम्मद मोइजू इन्हीं गाड़ियों और बैगों के साथ देश छोड़ सकते हैं। मालदीव में जो गतिविधियां हो रही हैं, मोहम्मद मोइजू के द्वारा उन पर भारत और अमेरिका नजर बनाए हुए हैं। मालदीव के हर कदम पर नरेंद्र मोदी नजदीकी से नजर बनाए हुए हैं। लेकिन सच्चाई यह भी है कि मोहम्मद मोइजू के पास बेहिसाब संपत्ति है। सरकार में आते ही मोहम्मद मोइजू ने जितना भी पैसा चीन से आया उसको अपने विदेशी एजेंटों को भेज दिया है। दुनिया के आठ देशों में मोहम्मद मोइजू ने पिछले तीन महीनों में आलीशान प्रॉपर्टी खरीदी है, जिनकी कीमत करोड़ों में नहीं बल्कि अरबों में है। मोहम्मद मोइजू के पास बेहिसाब संपत्ति है। पूरी दुनिया में मोइजू के पास तीस से अधिक प्रॉपर्टीज हैं, जिनमें बंगले, बड़ी बड़ी इमारतें शामिल हैं। करीब 100 विंटेज कारें हैं, जबकि मोइजू को कोई भी संपत्ति विरासत में नहीं मिली है। ये सब मालदीव की गरीब जनता का पैसा है, जो मोइजू विदेशों में अपने ऐशो आराम के लिए लूट चुके हैं। एक तरफ मालदीव की गरीब जनता दो वक्त के खाने के लिए तरस रही है, वहीं मोइजू अपने ऐशो आराम के लिए गरीब जनता का मुंह का निवाला छीन चुके हैं। पूरी जानकारी क्या है, जानने के लिए अंत तक बने रहिए हमारे साथ। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मालदीव को सबक सिखाने के लिए हमारे प्यारे भारत के लिए वीडियो को एक लाइक जरूर करें। कुछ दिनों पहले चीन ने मोइजू को पैसे भीख में दिए थे। चीन ने सोचा कि हम इनकी मदद करते हैं, चलो भीख मांगने आए हैं तो इनकी झोली में कुछ डाल देते हैं। और यही चीन का डेड ट्रैप डिप्लोमेसी है, जिसकी वजह से मौजूद आज की तारीख में मालदीव छोड़कर जाने को बहुत ज्यादा मजबूर हो गया है। मोइजू ने पैसे खा लिए या खुद अपने पैसे सिंगापुर, दुबई के बैंकों में डाल दिए, जो वह चीन से भीख मांग कर लाया था। मोइजू चीन से लाया हुआ पैसा निगल गया और अब उसको पता नहीं कि मैं क्या करूं और अब वह देश छोड़ने पर मजबूर हो गया है। मालदीव की जनता मोइजू पर भड़की हुई है कि जब तू कुछ कर नहीं सकता तो मालदीव का राष्ट्रपति क्यों बना। एक और बात मैं आपको बता दूं, मालदीव ने वही गलती की जो श्रीलंका ने की थी। मालदीव ने वही गलती की जो पाकिस्तान ने की थी। मालदीव ने पूरा का पूरा टापू चीन को दे दिया। अब इस टापू पर मॉडलिंग वाले नहीं जा सकते। इसमें जाएंगे तो सिर्फ चाइनीज जाएंगे और चाइनीज ही इसे कंट्रोल करेंगे। अब अगर मॉडलिंग वालों को जाना है तो चाइना की परमिशन लेनी होगी। अब आप सोच रहे होंगे कि चीन ने ये टापू क्यों लिया होगा, क्योंकि वह स्ट्रेटेजिक पैलेस है। वहां पर अब चीन की सबमरीन रुकेंगी। ये बेसिकली मालदीव को कंट्रोल करने का तरीका है।
दोस्तों, चीन छोटे छोटे मुल्कों को खा जाता है। कोई भी छोटा मुल्क ले लीजिए जहां पर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं होती है, जहां पर राजनीतिक उथल पुथल होती है, वहीं पर चीन इंटरफेयर करता है। इसी प्रकार से अफ्रीका के कई देशों को चीन ने अपने बेल्ट एंड रोड के चक्कर में घेरे में ले लिया था और यही काम वह मालदीव के साथ कर रहा है। दोस्तों, यही चीन की सच्चाई है। पचास साल के लिए आइलैंड निपटा लिया। अगर दूसरी तरफ बात करें भारत की तो भारत ने इनसे कोई जमीन नहीं ली। भारत ने पैसे भी दिए। सच्चा दोस्त वह होता है जो बुरे वक्त में आपके काम आए, आपको पर्सनली पैसे दे, लेकिन आपके बुरे वक्त में कौन काम आया? जब आपके पास पीने को पानी नहीं था तब भारत काम आया, आपके पास खाने को खाना नहीं था तब भारत ने खाना भेजा, आपके पास दवाइयाँ नहीं थी तब भारत ने दवाइयाँ भेजी, जब आपको मिलिट्री की जरूरत थी तब भारत ने अपनी फौजें भेजी, जब आपको कोरोना वायरस हो गया था तब भारत ने आपके पास वैक्सीन भेजी। दुनिया के लगभग सभी देश अलग अलग प्रोजेक्ट्स के लिए कर्जा लेते हैं, फॉरेन डेट से देश में डेवलपमेंट के काम करते हैं, लेकिन मालदीव को ये कर्जा भारी पड़ रहा है। सवाल उठता है कि आखिर मालदीव पर कितना कर्जा है जो उसे डुबोने वाला है। साल 2018 में मालदीव का नेशनल डेट 3.1 बिलियन डॉलर्स का था, जो साल दर साल बढ़ता जा रहा है। साल 2022 में ये 7.13 बिलियन अमेरिकी डॉलर हुआ। साल 2023 में यह सात दशमलव उनहत्तर बिलियन अमेरिकी डॉलर तक पहुंच गया। 2024 में इसके पॉइंट थ्री बिलियन डॉलर होने का अनुमान है और 2028 तक ये 10 बिलियन अमेरिकी डॉलर को क्रॉस कर जाएगा। मालदीव के डेट क्राइसिस का अंदाज़ा आप इस बात से भी लगा सकते हैं कि मालदीव पर जो नेशनल डेट है, यानी जो उसकी जीडीपी का है, वह 110 प्रतिशत जीडीपी से भी ज़्यादा है और 2024 में उसके 111 प्रतिशत को क्रॉस करने का प्रिडिक्शन है। तो मालदीव की इकॉनमी कितनी क्रिटिकल स्टेज में पहुंच चुकी है, अब इसका अंदाज़ा वहां के प्रेसिडेंट मोहम्मद मोइज़ के बयान से पता लगा सकते हैं। उन्होंने बयान दिया कि उनकी गवर्नमेंट देश में कोई भी नया डेवलपमेंट प्रोजेक्ट नहीं शुरू कर सकती, क्योंकि देश भारी कर्जे में डूब गया है। दोस्तों, वर्ल्ड बैंक से लेकर आईएमएफ ने मालदीव को इस खतरे के बारे में क्यों अलर्ट जारी किया है? वर्ल्ड बैंक ने चेतावनी दी है कि मालदीव को चीन से जो करीबी है, चीन से जो दोस्ती है, वो बहुत भारी पड़ सकती है। एंटी इंडिया सेंटीमेंट रखने वाले मुइज्जू इसके बाद भी जनवरी में चीन विजिट पर गए और कई प्रोजेक्ट्स को लेकर डील साइन कराए। ठीक है भाई, जब तुम्हें ही अपने देश की फिक्र नहीं है तो हमें क्या है? पड़ो चीन के चक्कर में श्रीलंका की तरह जब चक्कर घनी में फंस गए बेटा तो भारत ही काम आएगा, जैसे श्रीलंका को आ रहा है। और वैसे एक बात और बता दूं आपको कि अब जब मालदीव चीन के नज़दीक गया है तब तब वह डेट क्राइसिस में फंसा है। फ्रांस ने मालदीव की खबर पब्लिश की है। इसमें यह भी बताया गया है कि मोदी से पहले अब्दुल्ला यामीन की गवर्नमेंट ने भी चीन से भारी भरकम कर्ज लिया था, जिसके बाद से ये देश कर्ज में डूबता चला गया है।
अब बात करते हैं भारत की, तो इसमें कोई दो राय ही नहीं कि भारत के साथ पंगा लेकर मालदीव ने अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारी है। मालदीव की जो रोजी रोटी है वह टूरिज्म पर डिपेंडेंट है, हम सब जानते हैं, और इसमें भारतीय टूरिस्ट का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन था, लेकिन अब उसमें बहुत बड़ा चेंज दिखाई दे रहा है। मालदीव जाने वाले टूरिस्ट अब श्रीलंका की सैर कर रहे हैं, तो फायदा मालदीव के बजाय श्रीलंका को हो रहा है। आपको विदेश मंत्री जयशंकर साहब का बयान याद होगा कि एक लड़के ने पूछा, तुम श्रीलंका जाओ, श्रीलंका घूम फिर कर आओ। उसके बाद श्रीलंका से भी उनको बड़ा सराहा गया कि आपने यहाँ टूरिस्ट भेजे, हमें बड़ा अच्छा लगा। अब वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ ने भी मालदीव को उसके डेट क्राइसिस को लेकर सीधे चेतावनी दे दी है। इसके साथ साथ ये भी बता दिया कि चीन की गोदी में बैठना कितना भारी पड़ सकता है। मोइजू ने कहा है, नई सड़कें नहीं बना सकते हम, कोई यूनिवर्सिटी नहीं बना सकते, कोई नया अस्पताल नहीं बना सकते क्योंकि हमारे पास पैसे नहीं है। दोस्तों याद कीजिए, ये वही देश है जिसके तीन मंत्री बड़े घमंड से इंडिया को गाली दे रहे थे और कहा था भारत को पता नहीं है कि मालदीव क्या चीज़ है, लेकिन अब इनकी सारी हेकड़ी निकल गई है। देखना है कि इतने पर भी मोइजू की आंखें खुलती है या उनकी आंखों पर चीन का पट्टा बंधा रहता है, या उन्हें होशे आने के लिए और झटके चाहिए, या ये भी हो सकता है उनको सब कुछ समझ आ रहा है लेकिन वह अपने फायदे के लिए मालदीव की गरीब जनता को दिखा दे रहा है, क्योंकि सुनने में यह भी आ रहा कि वह ज्यादा दिन मालदीव में रहने वाले नहीं है और दुबई या मॉरिशस में वह अपनी प्रॉपर्टी खरीद चुके हैं और पाकिस्तान के नेताओं की तरह अपने देश को दिखा देकर विदेशों में ऐश करने वाले हैं। खैर जो भी हो, आज के लिए बस इतना ही। तब तक के लिए आप सभी को हर हर महादेव।